स्टूडेंट ओके BIOLOGY में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम पढ़ेंगे उपार्जित प्रतिरक्षा। तो इससे पिछले वाले वीडियो में हमने सहज, ये जिसको हम जन्मजात प्रतिरक्षा भी कहते हैं या उसको अपने प्राकृतिक प्रतिरक्षा भी कहा था, उसके बारे में हमने उस वीडियो में देखा था। और उसके लिए जो अपने बॉडी के अंदर जो अवरोध बैरियर्स पाए जाते हैं, उन चार बैरियर्स को हमने वीडियो में अच्छी तरह से देखा था। तो आज के इस वीडियो में अपन पढ़ेंगे उपार्जित प्रतिरक्षा की। एक प्रतिरक्षा का जो प्रकार है सहज प्रतिरक्षा, वो तो हमें जन्मजात ही मिल जाती है, जन्म के समय ही मिल जाती है। लेकिन दूसरी तरह की जो प्रतिरक्षा होती है वो होती है उपार्जित प्रतिरक्षा। देखिए, इसको अंग्रेजी में बोलते हैं acquiredimmunity. Acquiredimmunity का मतलब है जन्म लेने के बाद व्यक्ति इसको अर्जित करता है या इसको उपार्जित करता है। अब जो व्यक्ति इसको उपार्जित कर लेता है वो व्यक्ति उस रोगजनक के प्रति प्रतिरोधक बन जाता है। तो ये किस तरह से अर्जित की जाएगी, ये कितने टाइप की होती है, और जब कोई रोगजनक शरीर में प्रवेश करता है तो ये किस तरह से रिस्पॉन्स देती है, कितने प्रकार से रिस्पॉन्स करती है, तो उसके बारे में अपन देखने वाले हैं। तो बहुत ही महत्वपूर्ण प्रतिरक्षा है हमारी उपार्जित प्रतिरक्षा, जो कि बहुत अधिक अधिक मात्रा में या अधिकांश रोगों से जो घातक रोगाणु होते हैं उससे हमारा बचाव करती है। तो देखिए, उपार्जित प्रतिरक्षा इसको बोलते हैं acquiredimmunity. देखिए, उपार्जित मतलब जो हमने अर्जित की है, जो हमने जन्म के बाद में प्राप्त की है, या इसको बोलेंगे acquiredimmunity. देखिए, मानव शरीर में किसी रोगजनक के प्रति जन्म के बाद एक विशिष्ट प्रतिरक्षा विकसित करने की क्षमता पाई जाती है। जो कोडेट्स होते हैं उन जिसमें जैसे मानव भी है, तो हमारे शरीर में क्या होता है, किसी विशेष रोगजनक के प्रति एक विशिष्ट प्रतिरक्षा विकसित करने की ताकत होती है, क्षमता होती है, और वो भी जन्म लेने के बाद में हम उस क्षमता को विकसित कर सकते हैं और उसे ही हम उपार्जित प्रतिरक्षा कहते हैं। देखिए, उपार्जित प्रतिरक्षा को जन्म के बाद विभिन्न क्रियाओं द्वारा उपार्जित किया जाता है, अतः इसे उपार्जित प्रतिरक्षा कहते हैं। वो क्रिया कौन सी है वो आगे पढ़ेंगे अपन। या तो हम इसको टीकाकरण से प्राप्त कर सकते हैं, या जब ये हमारे शरीर में कोई रोगाणु प्रवेश करता है तब हमारा शरीर उसको अर्जित कर लेता है, या बनी बनाई प्रतिरक्षी इंजेक्शन के द्वारा शरीर में डाल दी जाती है तो उससे भी उपार्जित प्रतिरक्षा प्राप्त होती है। तो निष्क्रिय और सक्रिय प्रतिरक्षा, इसके जो टाइप्स होते हैं वो इस वीडियो में अपन नेक्स्ट पढ़ने वाले हैं। तो ये जन्म लेने के बाद हम इसको विभिन्न क्रियाओं से प्राप्त कर सकते हैं।
जो सबसे इम्पोर्टेंट इसका तरीका होता है वो टीकाकरण है। देखिए, तो टीकाकरण द्वारा हम बॉडी में उपार्जित प्रतिरक्षा विकसित कर लेते हैं और जब भी कोई रोगाणु जीवित अवस्था में शरीर में कभी भी प्रवेश करता है तो जो पहले से हमने उपार्जित कर रखी है प्रतिरक्षा, वो उस रोगजनक को नष्ट करने का काम करती है और शरीर है वो रोग से बच जाता है। यह प्रतिरक्षा किसी विशिष्ट रोगजनक को, देखिए ये इंपॉर्टेंट बात है, किसी विशिष्ट रोगजनक को नष्ट कर शरीर को रोग से बचाती है, अतः इसे विशिष्ट स्पेसिफिक इम्यूनिटी अथवा अनुकूली प्रतिरक्षा यानी एडाप्टिव इम्यूनिटी कहते हैं। मतलब ये सब रोगों के लिए समान रूप से काम नहीं करती है, ये किसी विशिष्ट रोगजनक के प्रति ही विकसित होती है और फ्यूचर में भी उसी रोगजनक से बचाव करेगी। तो जितने टाइप के रोगजनक आएंगे उनके खिलाफ अलग-अलग तरह की उपार्जित प्रतिरक्षा हम विकसित कर लेंगे। जैसे अपन एंटीबॉडी का जब बात करते हैं तो वो एंटीबॉडी भी उपार्जित प्रतिरक्षा का एक हिस्सा है। इसी की एक सेल होगी, बी सेल, बी लिम्फोसाइट, वो उसका निर्माण करेगी। तो ये विशिष्ट होती है क्योंकि ये किसी विशेष रोगजनक के प्रति ही बनती है और उसी रोगजनक से व्यक्ति के का बचाव करती है। जबकि हमने सहज प्रतिरक्षा को अविशिष्ट कहा था, नॉन स्पेसिफिक, क्योंकि सहज प्रतिरक्षा समान रूप सभी रोगजनकों के लिए समान रूप से काम करती है, जबकि ये किसी विशेष रोगजनक के प्रति ही उससे सुरक्षा प्रदान करेगी। उपार्जित प्रतिरक्षा रोगजनक विशिष्ट यानी पैथोजन स्पेसिफिक होती है। तो ये अपन बात कर रहे थे कि ये उपार्जित प्रतिरक्षा है, ये किसी विशेष रोगजनक को से ही हमारी रक्षा करेगी, उसी के खिलाफ ये विकसित होती है। यह प्रतिरक्षा पहली बार रोगाणु या रोगजनक के संपर्क में आने के बाद, या तो क्या होता है जब किसी व्यक्ति के शरीर में कोई पहली बार रोगाणु प्रवेश करता है तो वो पहली बार में बीमार भी होता है, लेकिन धीरे-धीरे कुछ समय बाद में उसके शरीर में उपार्जित प्रतिरक्षा प्राप्त हो जाती है। या टीकाकरण द्वारा हम टीका लेके ये उपार्जित प्रतिरक्षा प्राप्त कर सकते हैं। तो एक तो तरीका ये है कि प्रतिरक्षा या तो कोई रोगाणु प्रवेश करके तब बन जाएगी, ये ये तो एक प्राकृतिक रूप से बन जाएगी, या टीकाकरण द्वारा हम इसको प्राप्त कर सकें। तो हमने इसके की प्राप्त करने का तरीका ये है कि या तो रोगजनक प्रवेश करे या हम टीकाकरण से प्राप्त कर लें, या बनी बनाई जो एंटीबॉडी होती है उसको इंजेक्शन के द्वारा ले लें। तो ये उपार्जित प्रतिरक्षा के प्राप्त करने के तरीके होते हैं। आगे अपन पढ़ने वाले हैं उपार्जित प्रतिरक्षा की मुख्य विशेषताएं। आखिर इसके गुण क्या है, इसकी क्या क्या विशेषता होती है।
तो पहली सबसे इम्पोर्टेंट इसकी जो विशेषता है वो है विशिष्टता, स्पेसिफिसिटी। विशिष्टता का मतलब यह है कि ये किसी एक पर्टिकुलर रोगजनक या पैथोजन के खिलाफ ही काम करेगी। अगर अलग-अलग रोगजनक होंगे तो ये प्रतिरक्षा भी अलग-अलग तरीके से अपने शरीर में विकसित होंगी। तो इसलिए एक विशिष्ट होती है, ये विशिष्टता प्रदान करती है। जैसे अभी कोरोना वायरस है जैसे, तो इसका अपने टीकाकरण द्वारा ले रहे तो इसके प्रति जो एंटीबॉडी बनेगी वो केवल कोरोना टाइप के वायरसों से ही अपनी रक्षा करेगी, और दूसरे जो वायरस या बैक्टीरिया होते हैं उसमें दूसरे टाइप की प्रतिरक्षा विकसित हो जाएगी। तो विशिष्टता है सबसे इम्पोर्टेंट व्यवस्था इसकी। देखिए, उपार्जित प्रतिरक्षा रोगजनक या प्रतिजन विशिष्ट होती है, यानी किसी विशेष रोगजन के लिए विशिष्ट है। यह अलग-अलग प्रकार के रोगजनकों या प्रतिजनों को उनके सूक्ष्म अंतरों के आधार पर पहचान कर लेती है। तो देखिए, जो बहुत अलग-अलग टाइप के रोगजनक होते हैं, वो जैसे वायरस भी बहुत सारे प्रकार के होते हैं, बैक्टीरिया भी बहुत सारे प्रकार के होते हैं, तो उन सभी रोगजनकों को ये उपार्जित प्रतिरक्षा अलग-अलग तरीके से पहचान करती है और उस पहचान के आधार पर अलग-अलग तरीके की प्रतिरक्षा विकसित करती है। मतलब प्रत्येक रोगजनक के लिए अलग तरह की प्रतिरक्षा ये विकसित करेगी और फ्यूचर में जब भी वो रोगजनक को पुनः शरीर में प्रवेश करेगा उसको नष्ट करने का काम होगा। तो विशिष्टता है, इसका एक गुण है। दूसरा देखिए महत्वपूर्ण गुण स्मृति यानी मेमोरी। स्मृति अपन नॉर्मली इसको कहते हैं याददाश्त। तो याददाश्त या मेमोरी का मतलब ये है कि एक बार अगर रोगजनक किसी भी तरीके से बॉडी में प्रवेश कर गया तो ये प्रतिरक्षा विकसित होने के बाद उस रोगजनक को याद कर लेती है, उस रोगजनक के प्रति इसमें स्मृति स्थापित हो जाती है और फ्यूचर में जब कभी ये रोगजनक पुनः बॉडी में प्रवेश करता है तो बहुत ही जल्दी उसको पहचान कर नष्ट करने का काम कर किया जाएगा। तो इस आधार पर हम दो तरह की अनुक्रिया पढ़ेंगे इसमें, प्राथमिक अनुक्रिया और द्वितीयक अनुक्रिया। तो देखिए स्मृति कैसे स्थापित हो जाती है। देखिए, जब मानव शरीर में पहली बार रोगजनक प्रवेश करता है तो यह प्रतिरक्षा एक अनुक्रिया करता है जिसे प्राथमिक अनुक्रिया कहते हैं। या हम ये कह सकते हैं कि जब भी मानव शरीर में पहली बार रोगजनक प्रवेश करता है तो शरीर जो अनुक्रिया करता है उसको प्राथमिक अनुक्रिया कहते हैं। यह निम्न तीव्रता की अनुक्रिया होती है, क्योंकि पहली बार होती है, रोगजनक ने पहली बार प्रवेश किया है तो बहुत ही धीमी गति से यह रेस्पॉन्स होता है बॉडी का, धीमी गति से अनुक्रिया होती है उसके खिलाफ।
अब यदि उसी रोगजनक का शरीर में दोबारा प्रवेश होता है तो बहुत ही उच्च तीव्रता की अनुक्रिया होती है। अब अगर यदि कोई रोगजनक दोबारा से प्रवेश करता है तो दोबारा प्रवेश करेगा तो बहुत ही तेज गति से अनुक्रिया होती है। उस होने वाली दोबारा जो अनुक्रिया होगी उसको अपन कहेंगे द्वितीयक या पूर्ववर्तीय एनामिस्टिक अनुक्रिया कहते हैं, तो उसको अपन द्वितीय अनुक्रिया कहेंगे। तो पहली बार तो बहुत धीमी गति से हुई, क्योंकि पहली बार तो रोगजनक शरीर में प्रवेश कर रहा था और हमारा प्रतिरक्षा है वो अनुक्रिया धीमी गति से कर रहा था। लेकिन पहली बार में प्रतिरक्षा के अंदर एक मेमोरी स्थापित हो जाती है उस रोगजनक के प्रति कि हाँ ये रोगजनक शरीर में आया था और इसने शरीर में रोग फैलाया है, शरीर को नुकसान पहुंचाया है, तो ये याददाश्त स्थापित हो जाती है प्रतिरक्षा में, उपार्जित प्रतिरक्षा में। और जैसे ही वो रोगाणु दोबारा प्रवेश करता है, पहले जो याददाश्त स्थापित हो गई थी कि हाँ ये वही रोग कारक है, तो बहुत तेज गति से अनुक्रिया होती है, उसको अपन द्वितीय या सेकेंडरी रेस्पॉन्स कहते हैं। तो प्राथमिक व द्वितीय अनुक्रिया हमारे रक्त में, अब ये कौन करता है देखो, तो प्राथमिक और द्वितीय अनुक्रिया हमारे रक्त में उपस्थित दो विशेष प्रकार के लसीकाणु यानी लिम्फोसाइट द्वारा होती है। तो इसके लिए अपने बॉडी के अंदर कुछ विशेष प्रकार के डब्ल्यूबीसी होती है जिनको अपन लसीकाणु या लिम्फोसाइट्स कहते हैं। ये लसीकाणु होती है बी लसीकाणु और टी लसीकाणु। देखिए बी लिम्फोसाइट इसको बोलते हैं और इसको टी लिम्फोसाइट बोलते हैं। हिंदी में इसको बी लसीकाणु और टी लसीकाणु कहते हैं। ये जो बी लिम्फोसाइट होती है ये देखिए क्या करेगी, ये रोगजनकों को नष्ट करने के लिए विशेष प्रकार की प्रोटीनों का निर्माण करती है जिन्हें प्रतिरक्षी या एंटीबॉडीज कहते हैं। ये प्रतिरक्षी एंटीबॉडीज रोगजनकों से अनुक्रिया कर उन्हें नष्ट कर देती है। तो याद रखिएगा कि ये जो बी लसीकाणु या बी लिम्फोसाइट होती है ये बहुत ही बड़ी मात्रा में ब्लड के अंदर एंटीबॉडीज बनाती है और वो एंटीबॉडीज फिर उस रोगजनक को नष्ट करती है। जबकि जो टी लिम्फोसाइट है ये किसी तरह की एंटीबॉडी या प्रोटीन नहीं बनाती है। ये क्या करती है, ये सेल खुद ही उस संक्रमण स्थल तक जाएगी, रोगाणु के पास जाएगी और उसको नष्ट करेगी। तो बी लिम्फोसाइट तो एंटीबॉडी बनाकर नष्ट करेगी, टी लिम्फोसाइट स्वयं करेगी। तो दोनों में जो क्रियाविधि है उसमें काफ़ी फर्क होता है। तो एंटीबॉडी निर्माण का काम बी लसीकाणु करती है। तो देखिए किस तरह से होता है ये। देखिए सबसे पहले बी लिम्फोसाइट है। ये बी लिम्फोसाइट जैसे ही किसी रोगजनक के संपर्क में आती है तो ये बहुत ही जल्दी सक्रिय होकर विभाजित होने लगती है और दो तरह की कोशिकाएं बनाती है। एक तो होती है प्लाज्मा कोशिका और दूसरी बनाती है ये मेमोरी बी सेल। देखिए प्लाज्मा जो कोशिकाएं होती है वास्तव में वे कोशिकाएं होती है जो प्रतिरक्षी या एंटीबॉडी का निर्माण करती है और इसमें से कुछ कोशिकाएं मेमोरी बी सेल के अंदर बदल जाती है। ये मेमोरी बी सेल में देखिए इसमें स्मृति यानी मेमोरी स्थापित हो जाती है, उस रोगजनक के प्रति मेमोरी स्थापित हो जाती है इन मेमोरी बी सेल में। तो बी लिम्फोसाइट जैसे ही रोगजनक के संपर्क में आती है, सक्रिय होकर दो तरह की कोशिकाएं बना लेती है, प्लाज्मा सेल और memory B cell. Plasma cell वास्तव में प्रतिरक्षी जो एंटीबॉडी है वो बना रही है और मेमोरी बी सेल में मेमोरी स्थापित हो गई है। तो ये काम हो जाता है पहली बार में। और जो टी लिम्फोसाइट होती है, देखिए ये क्या करती है, ये स्वयं प्रतिरक्षियों या एंटीबॉडीज का निर्माण नहीं करती है, लेकिन प्रतिरक्षी उत्पन्न करने में बी लिम्फोसाइट की सहायता करेगी, मदद जरूर करेगी। बी जो लसीकाणु होते हैं उनकी एंटीबॉडी बनाने में मदद करेगी। टी लिम्फोसाइट स्वयं संक्रमण स्थल तक जाती है और रोगजनक को सीधे ही नष्ट करती है। तो देखिए ये यहाँ पर इंपॉर्टेंट बात है कि जो टी लसीकाणु होते हैं, टी लिम्फोसाइट, वो स्वयं संक्रमण स्थल तक जाएगी रुधिर के माध्यम से और वहां पर रोगजनक को सीधे ही नष्ट कर देगी। तो ये स्मृति हमारी प्रतिरक्षा, उपार्जित प्रतिरक्षा का भी बहुत महत्वपूर्ण गुण है और स्मृति के कारण ही द्वितीयक अनुक्रिया बहुत तीव्र गति से हो पाती है और शरीर संक्रमण से या रोग से बच पाता है। तीसरी इसकी जो महत्वपूर्ण विशेषता है वो है, अब यहाँ पर देखिए आप एक प्रश्न बनता है कि प्राथमिक अनुक्रिया और द्वितीय अनुक्रिया में अंतर बताइए, तो इसमें से आप ती, तीन चार अंतर आराम से छांट के लिख सकते हैं। तीसरी इसकी विशेषता होती है, देखो दीर्घकालिकता या लॉन्गिविटी। तो दीर्घकालिकता, दीर्घकालिकता मतलब है लंबे समय तक चलने वाली। किसी रोग विशेष के प्रतिरक्षी एक बार बनने के बाद लंबे समय तक यानी दीर्घकाल तक बने रहते हैं और उस रोग से सुरक्षा प्रदान करते हैं। तो दीर्घकालिकता का मतलब तो ये हो गया कि किस कोई रोगजनक शरीर में प्रवेश किया तो बी लसीकाणुओं ने उसके खिलाफ एंटीबॉडी बना ली, वो एंटीबॉडी लंबे समय तक शरीर में पड़ी रहती है और लंबे समय तक यानी दीर्घकाल तक हमको सुरक्षा प्रदान करती है और जब भी कभी भी भविष्य में रोगजनक प्रवेश करता है तो उसको अतिशीघ्र ही नष्ट कर दिया जाता है। तो दीर्घकालिकता ये भी एक इम्पोर्टेंट गुण है हमारी उपार्जित प्रतिरक्षा का। नेक्स्ट गुण देखते हैं, देखिए हमारी प्रतिरक्षा का, स्वयं और पर में भेद करने में सक्षम।
तो देखिए, स्वयं और पर में भेद करने में सक्षम का मतलब है discrimination between self and non self. मतलब हमारी जो उपार्जित प्रतिरक्षा है ये अपने शरीर की कोशिकाओं और दूसरी कोशिकाओं में भेद कर सकती है। उपार्जित प्रतिरक्षा को ये पता होता है कि ये तो मेरे शरीर की कोशिका है और ये कोई दूसरी कोशिका है जो शरीर में घुस चुकी है। ये भेद करने, ये पता लगाने में उपार्जित प्रतिरक्षा सक्षम होता है। देखिए, ये एक इम्पोर्टेंट बात है और ये तभी इम्पोर्टेंट हो जाता है कि जब भी किसी अंग का प्रत्यारोपण होता है, कोई मरीज किसी दूसरे व्यक्ति से कोई अंग लेता है, तब शरीर वहाँ पर स्वयं और पर में भेद करने के कारण उस व्यक्ति का जो अंग प्रत्यारोपण है वो उस टाइम ये बात है वो बहुत महत्वपूर्ण हो जाती है। हमारे शरीर की प्रतिरक्षा तंत्र की मुख्य विशेषता यह है कि ये स्वयं तथा पर यानी दूसरी कोशिकाओं में भेद करने में सक्षम है। यह स्वयं की कोशिकाओं को बचाता है और शरीर में प्रवेश करने वाली किसी दूसरी कोशिका को पहचान कर नष्ट कर देता है। इसे अपना पराया सिद्धांत यानी सेल्फ और नॉन सेल्फ भी कहते हैं। मतलब प्रतिरक्षा तंत्र को भी पता है कि ये मेरे शरीर की सेल है और ये दूसरे सेल है, दूसरी कोशिकाएं हैं। जैसे कोई भी वायरस, रोगाणु, कवक, कृमि शरीर में प्रवेश करता है तो प्रतिरक्षा तंत्र उसको पहचान लेता है कि ये तो मेरे शरीर की कोशिका नहीं है, ये तो दूसरी कोशिका है, और उसको खत्म करने का काम किया जाता है, उसको नष्ट करने का काम किया जाता है। तो ये स्वयं और पराये में भेद करने का काम भी हमारा प्रतिरक्षा तंत्र कर सकता है। आगे देखते हैं इसके। अब देख रहे हैं हम अपने uparjit pratiraksha ke prakar के बारे में। तो उपार्जित प्रतिरक्षा है वो कितने टाइप की होती है? तो देखिए, उपार्जित प्रतिरक्षा मुख्य रूप से दो तरह की होती है। एक तो होती है सक्रिय प्रतिरक्षा, एक होती है निष्क्रिय प्रतिरक्षा। सक्रिय को active immunity और निष्क्रिय को passive immunity कहते हैं। तो ये दोनों वर्ड समझिए इस तरह से हैं। सक्रिय प्रतिरक्षा, उपार्जित प्रतिरक्षा है वो होती है जिसमें हमारी बॉडी खुद सक्रिय होकर एंटीबॉडी या जो कोशिकाएं होती है टी लिम्फोसाइट वो अपना काम करती है। जबकि निष्क्रिय प्रतिरक्षा में हमारे प्रतिरक्षा तंत्र की कोशिकाएं बिल्कुल कोई काम नहीं कर रही है, बनी बनाई एंटीबॉडी ही शरीर में पहुंचा दी जाती है। तो इसमें शरीर की जो प्रतिरक्षा कोशिकाएं हैं वो सक्रिय होकर किसी तरह का कोई काम नहीं कर पा रही है। तो अपन पढ़ेंगे सक्रिय और निष्क्रिय, देखिए दोनों पढ़ेंगे। तो सक्रिय प्रतिरक्षा active immunity क्या होती है? तो active immunity के अंदर हमारा शरीर वो सक्रिय रहता है, एक्टिव रहता है और फिर उन रोगाणुओं के खिलाफ एंटीबॉडीज उत्पन्न करता है। तो देखिए, जब प्रतिरक्षियों एंटीबॉडी का उत्पादन स्वयं शरीर की कोशिकाओं द्वारा होता है। देखिए, तो जो प्रतिरक्षी होते हैं एंटीबॉडीज, उनका उत्पादन स्वयं शरीर की कोशिकाओं द्वारा किया जाता है, तब इसे सक्रिय प्रतिरक्षा कहते हैं। जैसे टीकाकरण द्वारा जानबूझकर रोगाणुओं को शरीर में प्रवेश कराने अथवा प्राकृतिक संक्रमण के दौरान संक्रामक रोगाणुओं के शरीर में प्रवेश करने से सक्रिय प्रतिरक्षा प्रेरित होती है। तो सक्रिय प्रतिरक्षा कब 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 मिल सकती है कि या तो हम टीकाकरण से जानबूझकर जो मृत या जो निष्क्रिय किए हुए रोगाणु होते हैं उनको शरीर में पहुंचा दें, या पहली बार कोई व्यक्ति प्राकृतिक रूप से किसी रोगकारक के चपेट में आ जाता है या कोई प्राकृतिक रूप से कोई रोगकारक उसके शरीर में प्रवेश कर जाता है, तब जो बॉडी की कोशिकाएं जो सक्रिय होकर एंटीबॉडी बनाती है तो वो सक्रिय प्रतिरक्षा ही होती है। रोगजनकों के संपर्क में आते ही, देखिए रोगजनकों के संपर्क में आते ही बी लिम्फोसाइट की प्लाज्मा सेल तेजी से एंटीबॉडी का उत्पादन प्रारंभ कर देती है। अब ये चाहे मृत रोगजनक आ जाए टीकाकरण में या जीवित प्राकृतिक रूप से जीवित रोगाणु आ जाए, तो ये होता है कि बी लिम्फोसाइट एक्टिव होकर प्लाज्मा सेल और मेमोरी बी सेल बना लेती है और ये प्लाज्मा जो कोशिकाएं होती है ये तेजी से एंटीबॉडी का उत्पादन प्रारंभ कर देती है। सक्रिय प्रतिरक्षा धीमी गति से कार्य करती है। अब ये एक धीमी गति से कार्य इसलिए करती है क्योंकि पहली बार में ये बन रही है, बन रही होती है पहली बार में एंटीबॉडी बनने में थोड़ा टाइम लगता है पहली बार बनने में, तो ये बहुत धीमी गति से काम करती है, अतः पूर्ण प्रभावशाली अनुक्रिया प्रदर्शित करने में समय ले लेती है। और जब ये पूरी तरह से प्रभावी होकर कार्य करती है तब इसमें कुछ समय लग जाता है, इसलिए ये धीमी गति से कार्य करने वाली प्रतिरक्षा है सक्रिय। ये देखिए, जैसे टीकाकरण द्वारा हमने मृत और निर्बल रोगजनक को शरीर में पहुंचा दिया या प्राकृतिक रोगजनक का संक्रमण हो गया, तो मानव शरीर की जो बी लिम्फोसाइट होती है वो प्लाज्मा सेल बना लेती है और ये प्लाज्मा सेल फिर एंटीबॉडी का निर्माण करती है और यही हमारी सक्रिय प्रतिरक्षा होती है। तो इसमें देखिए होता क्या है कि शरीर की स्वयं की जो कोशिकाएं होती है वो सक्रिय होकर एक्टिव होकर एंटीबॉडीज का उत्पादन करती है। अब वो एंटीबॉडी का उत्पादन या तो हम टीकाकरण से मृत जीवाणुओं को डालकर उस एंटीबॉडी के निर्माण को प्रेरित करते हैं, या वैसे ही कोई अचानक से प्राकृतिक रूप से अगर रोग रोगाणु कोई शरीर में प्रवेश कर जाता है तब एंटीबॉडी बन जाती है और ये सक्रिय प्रतिरक्षा है। अब इसका एक ही इसका जो गुण है ये है कि ये धीमी गति से काम कर रही है। इसलिए अगर किसी व्यक्ति की तुरंत जान बचानी हो या उसके जीवन को खतरा है, तब सक्रिय प्रतिरक्षा उस टाइम काम नहीं आती है, उस टाइम निष्क्रिय प्रतिरक्षा काम आती है। हम बनी बनाई एंटीबॉडी तुरंत ही उसके शरीर में डाल देते हैं ताकि उस रोगी की जान बच सके। तो सक्रिय प्रतिरक्षा में समय लगता है, ये धीमी गति से काम करती है क्योंकि शरीर एक्टिव होकर अपना काम करता है। दूसरी देखिए इसमें ये है दूसरी प्रतिरक्षा जिसको अपन कह रहे हैं निष्क्रिय प्रतिरक्षा। तो पैसिव के अंदर क्या होता है कि जब प्रतिरक्षियों का उत्पादन स्वयं शरीर की कोशिकाओं द्वारा नहीं होता, मतलब खुद की कोशिकाएं नहीं करेगी, बल्कि शरीर की रक्षा के लिए बने बनाए प्रतिरक्षी सीधे ही शरीर को दिए जाते हैं तो निष्क्रिय प्रतिरक्षा कहते हैं। तो इसमें क्या करेंगे, निष्क्रिय प्रतिरक्षा में शरीर कोई भी प्रतिरक्षी नहीं बनाएगा, बने बनाए सीधे ही डायरेक्ट प्रतिरक्षी इंजेक्शन के द्वारा शरीर में पहुंचा दिए जाते हैं। बात यह आती है कि ये बने बनाए प्रतिरक्षी आते कहाँ से हैं? तो होता क्या है कि जिस भी रोगजनक के प्रति हमें ये प्रतिरक्षी देने हैं, उस रोगजनक को अन्य कशेरुकी जैसे घोड़ा है या भेड़ है या बकरी है, हालांकि मुख्य रूप से घोड़े का इस्तेमाल होता है, उसके शरीर में वो रोगजनक डाल दिया जाता है। अब घोड़े के शरीर में एंटीबॉडी बन जाती है, फिर उस घोड़े से कुछ रक्त निकाल लिया जाता है, उस रक्त से एंटीबॉडी निकाल ली जाती है और उस एंटीबॉडी का शुद्धिकरण करके इंजेक्शन बना लिए जाते हैं और वो इंजेक्शन फिर मानव के शरीर में डायरेक्ट दे दिए जाते हैं। तो किसी दूसरे जीव में वो एंटीबॉडी विकसित की जाती है और फिर मानव शरीर में काम में ली जाती है। अब देखिए निष्क्रिय प्रतिरक्षा के उदाहरण क्या क्या हैं, तो देखिए इसके उदाहरण है, फर्स्ट देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण उदाहरण, शिशु जन्म के कुछ दिनों बाद तक मां के स्तनों से निकलने वाले गाढ़े हल्के पीले रंग का दूध, पीले रंग के दूध जिसको पीयूष या कोलोस्ट्रम कहते हैं, तो उसको पीयूष या कोलोस्ट्रम कहेंगे। यानी कुछ दिनों तक मां के स्तनों से गाढ़ा रंग का और हल्के पीले रंग का एक गाढ़ा दूध निकलता है जिसको पीयूष, कोलोस्ट्रम या खीस भी बोलते हैं। इसमें देखिए एक प्रतिरक्षी होता है आईजीए। आईजीए प्रतिरक्षी प्रचुर मात्रा में मौजूद होता है। अब ये आईजीए क्या है, ये अपन प्रतिरक्षी पढ़ेंगे उस, उस टाइम पढ़ेंगे कि ये एक प्रतिरक्षी है। पांच तरह के प्रतिरक्षी बनते हैं अपने बॉडी के अंदर, तो उसमें आईजीए एक प्रतिरक्षी है जो कि माँ के दूध में मौजूद होता है। जब शिशु माँ का दूध पीता है तो शिशु के शरीर में आईजीए पहुंचकर उसे रोगों से सुरक्षित करता है। तो जैसे ही बच्चा माँ का दूध पीता है तो ये आईजीए बच्चे के शरीर में, शिशु के शरीर में पहुंच जाते हैं और शिशु के पूरे पाचन तंत्र को और उसके शरीर को रोगों से, संक्रमण से बचाता है। तो इसलिए नवजात शिशु को निश्चित रूप से कोलोस्ट्रम या पीयूष पिलाना चाहिए। ये उसके लिए, बच्चे के लिए अमृत के समान माना गया है। अमृत के समान इसलिए माना गया है क्योंकि इसमें आईजीए होती है जिस जो बच्चे को रोगों से बचाएगी और बच्चा रोगों से बचा रहेगा, स्वस्थ रहेगा। दूसरा इसका इंपॉर्टेंट उदाहरण देखिए, सगर्भता यानी प्रेगनेंसी के दौरान भ्रूण को अपरा द्वारा माँ से एक प्रतिरक्षी होती है आईजीजी नामक प्रतिरक्षी प्राप्त हो जाते हैं। तो जब भ्रूण रहता है माँ के शरीर में तो जो प्लेसेंटा होती है जिससे भ्रूण माँ से जुड़ा रहता है, जो एक एक सेतु होता है, एक संयोजन होता है, उससे माँ से भ्रूण है वो जुड़ा रहता है और उसी से अपना भोजन और उत्सर्जन करता है। तो कुछ प्रतिरक्षी है जैसे आईजीजी है, ये प्रतिरक्षी उस अपरा को पार करके भ्रूण में पहुंच जाते हैं और उस भ्रूण को या शिशु को रोगों से सुरक्षा प्रदान करता है। वो भ्रूण रोगों से बचा रहेगा, स्वस्थ रहेगा। तो ये भी इसका एक निष्क्रिय प्रतिरक्षा का उदाहरण है। तो दूध कोलोस्ट्रम में आईजीए अपरा से पार होकर आईजीजी जा रही है, ये भी एक निष्क्रिय प्रतिरक्षा का उदाहरण है। और इसके अलावा देखिए, जब व्यक्ति किसी घातक जानलेवा रोगाणुओं से संक्रमित हो जाता है तो उसकी जान बचाने के लिए फौरन प्रतिरक्षियों की आवश्यकता होती है। कैसे? मान लीजिए किसी व्यक्ति को जहरीला सांप काट गया या उसको टिटनेस का संक्रमण हो गया या किसी रेबीज संक्रमित कुत्ते ने या बिल्ली ने काट लिया, तो इस टाइम हमें उस व्यक्ति की जान बचाने के लिए फौरन उसको प्रतिरक्षी देने पड़ेंगे, क्योंकि सक्रिय प्रतिरक्षा का इंतजार नहीं कर सकते, क्योंकि सक्रिय प्रतिरक्षा धीमी गति से काम करता है, इसलिए हो सकता है कि उस टाइम तक व्यक्ति की मृत्यु हो जाए। तो फौरन हमें बने बनाए प्रतिरक्षी देने हैं। ऐसी स्थिति में सक्रिय प्रतिरक्षा विकसित होने का इंतजार नहीं किया जा सकता, तब निष्क्रिय प्रतिरक्षा जान बचाने के लिए उपयोगी साबित होती है। जैसे टिटनेस, रेबीज, सर्प के काटे जाने के मामलों में डिप्थीरिया के टीके, तो ये सभी निष्क्रिय प्रतिरक्षा के उदाहरण है। तो उस टाइम हम तुरंत बने बनाए जो एंटीबॉडीज़ के इंजेक्शन होते हैं वो शरीर में डाल देते हैं। जैसे सांप के कोई व्यक्ति को सांप काट गया तो इस सांप के जहर जो विष होता है उसके खिलाफ जो एंटीबॉडीज बनाई जाती है उसके इंजेक्शन मिलते हैं, जिसको एंटीवेनम इंजेक्शन बोलते हैं। तो इस सांप से काटे हुए व्यक्ति को तुरंत वो इंजेक्शन दे दिया जाता है, बने बनाए एंटीबॉडी दे दी जाती है और व्यक्ति की जान बच जाती है। इसी तरह से रेबीज से संक्रमित कोई कुत्ता या बिल्ली काट गया तो भी उसको इंजेक्शन लगा देते हैं। टिटनेस से संक्रमण होने का चांस है या डिप्थीरिया का कोई हो रहा है तो उसको भी इस तरह के बने बनाए एंटीबॉडी के इंजेक्शन दे दिए जाते हैं। अब यहाँ पर एक इम्पोर्टेंट प्रश्न बनता है कि सक्रिय प्रतिरक्षा और निष्क्रिय प्रतिरक्षा में फ़र्क क्या है, अंतर क्या है। तो वो अंतर भी हमने लिख रखा है, तो उसको भी अपन चर्चा कर लेते हैं फटाफट। देखिए, सक्रिय प्रतिरक्षा और इधर लिख रखा हमने निष्क्रिय प्रतिरक्षा। शरीर स्वयं प्रति निष्क्रिय प्रतिरक्षा में है कि शरीर स्वयं प्रतिरक्षी बनाता है, जबकि निष्क्रिय प्रतिरक्षा में यह है कि बने बनाए प्रतिरक्षी शरीर में प्रविष्ट कराए जाते हैं। दूसरा है कि सक्रिय प्रतिरक्षा ये धीमी गति से काम करता है, ये तीव्र गति से कार्य करता है। तीसरा है प्रतिरक्षी मानव शरीर के अंदर बनती है और इसमें है कि प्रतिरक्षी किसी अन्य जीव के शरीर में बनाई जाती है, जैसे घोड़ा, हमने उदाहरण दिया घोड़े के अंदर बनाई जाएंगी, फिर मानव के लिए उसके इंजेक्शन बना लेंगे। और इस अगला अंतर है कि इसमें रोगजनक सीधे शरीर के संपर्क में आता है, क्योंकि रोगजनक या तो टीकाकरण द्वारा डालेंगे या सीधा ही प्राकृतिक रूप से उसमें आ जाएगा, जबकि इसमें रोगजनक सीधे मानव शरीर के संपर्क में नहीं आते हैं। इसका प्रभाव लंबे समय तक रहता है, हालांकि धीमी गति से काम करती है लेकिन इसका प्रभाव लंबे समय तक रहेगा, लेकिन इसका प्रभाव लंबे समय तक नहीं रहेगा, थोड़े समय के लिए रहेगा, लेकिन व्यक्ति की जान बचा लेगा। ये हानिकारक नहीं है क्योंकि इसका साइड इफेक्ट नहीं है, ये शरीर स्वयं विकसित करता है इसको, इसलिए इसका साइड इफेक्ट भी नहीं है। लेकिन इसके कुछ साइड इफेक्ट हो सकते हैं, जैसे सिर दर्द हो सकता है या कोई उसको एलर्जी भी हो सकती है, क्योंकि इसमें बने बनाए एंटीबॉडी दी जाती है जो कि किसी दूसरे जीव के शरीर में बनाई जाती है। तो ये होता है सक्रिय प्रतिरक्षा और निष्क्रिय प्रतिरक्षा में क्या फ़र्क है। अब इसके आगे अपन एक महत्वपूर्ण टॉपिक की ओर चर्चा करेंगे, uparjit pratiraksha अनुक्रिया के प्रकार के बारे में, कि जो हमारी उपार्जित प्रतिरक्षा होती है ये किसी एंटीजन के खिलाफ किस तरह से रिस्पॉन्स करती है, किस तरह से अनुक्रिया करती है, कितने तरह की करती है। तो दो तरह की अनुक्रिया होती है। देखिए, तो उपार्जित प्रतिरक्षा अनुक्रिया के प्रकार, तो पहली अनुक्रिया होती है तरल या संचारी या जिसको प्रतिरक्षी माध्यित प्रतिरक्षा, ह्यूमोरल या एंटीबॉडी मीडिएटेड इम्यूनिटी या ए एम आई इसको अपन कहेंगे, या इसको एच एम आई भी कहते हैं, humoral mediated immunity H M I भी कहते हैं। तो तरल या संचारी या प्रतिरक्षी माध्यित प्रतिरक्षा यानी प्रतिरक्षी के माध्यम से होने वाली प्रतिरक्षा। और हम जानते हैं कि प्रतिरक्षा कौन बनाती है, ये बी सेल बनाती है, यानी कंट्रोल्ड बाय बी सेल। तो देखिए इसमें होता क्या है कि बी लसीकाणुओं द्वारा रोगजनकों को नष्ट करने के लिए प्रतिरक्षी एंटीबॉडीज बनाए जाते हैं। ये एंटीबॉडीज रक्त में पाई जाती है और रक्त के माध्यम से रोगजनक तक पहुंच जाती है और रोगजनक पर आक्रमण करके उसको नष्ट करती है। रक्त व लसिका जैसे तरलों को ह्यूमर भी कहा जाता। पहले ह्यूमर कहते थे इनको, रक्त और लसिका जैसे जो तरल पदार्थ होते थे अपनी बॉडी में उसको ह्यूमर कहा जाता था। इसलिए प्रतिरक्षी रक्त और लसिका में संचरित होकर रोगजनक को नष्ट करते हैं, अतः इसे तरल या संचारी माध्यित प्रतिरक्षा कहते हैं। इसलिए इसको अपन क्या कहेंगे, तरल या संचारी माध्यित प्रतिरक्षा, क्योंकि इसमें जो बी कोशिकाएं एंटीबॉडी बनाती है वो तरल के रूप में यानी रक्त और लसिका में संचित होकर फिर उस रोगजनक को नष्ट करें। तो ऐसी प्रतिरक्षा अनुक्रिया कहलाती है तरल या संचारी। और इसको प्रतिरक्षी माध्यित इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि बी कोशिकाएं प्रतिरक्षी एंटीबॉडीज बनाकर फिर उस रोगजनक को नष्ट कर रही है, खुद नहीं जा रही है नष्ट करने के लिए, प्रतिरक्षी बनाकर कर रही है और वो प्रतिरक्षी रक्त और लसिका के माध्यम से संचरित होकर उस रोगजनक तक पहुंच रहे हैं और फिर उस रोगजनक को प्रतिरक्षी नष्ट कर रहे हैं। इसलिए ये तरल और संचारी या प्रतिरक्षी माध्यित प्रतिरक्षा होती है। इस प्रकार की प्रतिरक्षा अनुक्रिया प्रतिरक्षी या एंटीबॉडीज द्वारा होती है, अतः इसे प्रतिरक्षी माध्यित प्रतिरक्षा भी कहते हैं। तो इस तरह की जो प्रतिरक्षा होती है चूंकि वो एंटीबॉडी के द्वारा होती है, सेल बी कोशिका खुद नहीं जा रही है, प्रतिरक्षी के माध्यम से अपन को रोगों से बचा रही है, तो इसलिए प्रतिरक्षी माध्यित प्रतिरक्षा है। कैसे कि जैसे ये एक बी लिम्फोसाइट है, ये प्लाज्मा सेल बना रही है, फिर एंटीबॉडी बना रही है प्लाज्मा सेल, एंटीबॉडी ब्लड या लिम्फ में संचरित होकर यानी उसके साथ प्रवाहित होकर रोगजनक के पास जा रही है और फिर उस रोगजनक को नष्ट कर रही है। तो यहाँ पर ये देख रहे हैं कि जो बी सेल है वो खुद नहीं जा रही है, एंटीबॉडी बनाकर रक्त या तरल के माध्यम से उस रोगजनक को नष्ट कर रही है, तो इसलिए तरल संचारी या प्रतिरक्षी माध्यित प्रतिरक्षा है। दूसरी देखिए होती है इंपॉर्टेंट कोशिका माध्यित प्रतिरक्षा, जिसको अपन cell mediated Immunity या C M I, cell mediated immunity या कोशिका माध्यित प्रतिरक्षा बोल रहे हैं। इस कोशिका माध्यित प्रतिरक्षा का मतलब है इसमें कोशिका खुद उस रोगजनक को नष्ट करेगी, इसमें अलग अलग तरह की कोशिकाएं बनेगी। तो इसको कंट्रोल कर रही है टी सेल, देखिए टी लिम्फोसाइट, तो ये कंट्रोल बाय टी सेल है। तो तरल प्रतिरक्षा बी सेल द्वारा कंट्रोल होती है, कोशिका माध्यित प्रतिरक्षा टी सेल द्वारा कंट्रोल होती है। ये एक इंपॉर्टेंट बात है। इस प्रतिरक्षा के लिए देखो टी लिम्फोसाइट उत्तरदायी है। जब टी लिम्फोसाइट किसी रोगजनक या एंटीजन के संपर्क में आती है तो अलग अलग प्रकार की टी सेल बनाई जाती है, जैसे टी हेल्पर सेल है, टी किलर सेल है, टी सप्रेसर है, टी सेनिजाइड सेल है। तो अलग अलग तरह की ये टी सेल बनाएगी। जब टी सेल रोगजनक के संपर्क में आती है, ये टी हेल्पर सेल रोगजनक को मारने के लिए टी किलर सेल को सक्रिय करती है और टी किलर सेल उस रोगजनक को नष्ट करती है। इस प्रतिरक्षा में एंटीबॉडी का निर्माण नहीं होता है। तो देखिए यहाँ पर क्या हो रहा है कि जो रोगजनक को नष्ट करने के लिए खुद सेल उसको नष्ट कर रही है, किसी रक्त के माध्यम से कोई दूसरा या प्रोटीन या एंटीबॉडी बनाकर उसको नष्ट नहीं कर रही है, सेल खुद नष्ट कर रही है, इसलिए ये कोशिका माध्यित प्रतिरक्षा है। देखिए एक इंपॉर्टेंट बात है यहाँ पर, कोशिका माध्यित प्रतिरक्षा किसी निरोप या प्रत्यारोपित अंग को अस्वीकृत करने में सक्षम होती है। तो यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट बात है कि किसी अंग का प्रत्यारोपण किसी व्यक्ति या रोगी में होता है तो कोशिका माध्यित प्रतिरक्षा उसको स्वीकृत भी कर सकती है और अस्वीकृत भी कर सकती है। और ज़्यादा चांस ये होता है कि कोशिका माध्यित प्रतिरक्षा उसको रिजेक्ट कर देती है, अस्वीकृत कर देती है। क्यों कर देती है? क्योंकि हमारी उपार्जित प्रतिरक्षा में अपने और पराये में भेद करने की क्षमता पाई जाती है। देखिए, जब किसी व्यक्ति का कोई अंग है खराब या काम करना बंद कर देता है तो एकमात्र उपचार उसका अंग प्रत्यारोपण होता है। तो अंग प्रत्यारोपण का मतलब होता है कोई रोगी या मरीज होता है किसी दूसरे व्यक्ति के जिसका ब्रेन डेड हो चुका है या कोई अंग दान करता है तो उस व्यक्ति का वो अंग ले लेता है। अब अंग लेने के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट बात ये होती है कि हम उस व्यक्ति का प्रतिरक्षा जिसमें वो अंग डाला जा रहा है उसका प्रतिरक्षा उसको स्वीकार करे या नहीं करें, तो अस्वीकृत करने का सबसे ज़्यादा खतरा होता है। लेकिन प्रत्यारोपण के लिए अंग हर किसी दाता से नहीं लिया जाता, क्योंकि किसी भी दाता से लिया गया अंग कोशिका माध्यित प्रतिरक्षा द्वारा, ये इंपॉर्टेंट बात है, तरल तरल माध्यित प्रतिरक्षा इसमें कोई रोल नहीं है, इसका रोल है कोशिका माध्यित प्रतिरक्षा जो कि टी सेल करती है। कौन करती है? टी सेल के द्वारा। तो जो कोशिका माध्यित प्रतिरक्षा है उसके द्वारा वो अस्वीकृत किया जा सकता है। इसलिए कोई भी अंग का प्रत्यारोपण करने से पूर्व ऊतक मिलान और रक्त मिलान अत्यावश्यक है, बहुत जरूरी होता है। उसके ऊतकों का मिलान, ऊतकों के ऊपर जो एंटीजन्स होते हैं उनका मिलान किया जाता है और रक्त का मिलान किया जाता है। उसके बाद ही रोगी को, उसके बाद ही उसका प्रत्यारोपण होता है। और फिर भी इसके बाद रोगी को जीवन भर प्रतिरक्षा निरोधक यानी इम्यूनोसप्रेसेंट औषधियाँ लेनी पड़ती है, जो प्रतिरक्षा तंत्र को दबा के रखती है, उसको सक्रिय नहीं होने देती है। तो ऐसी दवाएं उसको ज़िंदगी भर लेनी पड़ती है। तो अंग प्रत्यारोपण से ये ध्यान में रखा जाता है कि उसका जो निकटतम रिश्तेदार है या तो उसके माता पिता है या भाई बहन है, और भाई बहनों में भी जुड़वा है या उसके और भाई बहन है या उसके जो निकटतम रिश्तेदार है उसी से लिया जाता है। किसी तीसरे व्यक्ति से अंग प्रत्यारोपण नहीं किया जाता है, क्योंकि कोशिका माध्यित प्रतिरक्षा उस अंग को रिजेक्ट कर देती है, क्योंकि कोशिका माध्यित प्रतिरक्षा एक उपार्जित प्रतिरक्षा है जिसमें अपने और पराये में भेद करने की क्षमता पाई जाती है। तो इस वीडियो के साथ हमने उपार्जित प्रतिरक्षा का कंप्लीट अध्ययन किया है और नेक्स्ट वीडियो में हम एंटीबॉडीज़ की संरचना को देखेंगे। और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और लाइक बटन को ज़रूर प्रेस करें और लाइक भी करें वीडियो को। Thank you.